हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Israfil study में। आज हम तीन अंक वाली भिन्न का जोड़, घटाव, गुणा और भाग एक साथ करना सीखेंगे बेहतरीन तरीका से, इसलिए इसे अच्छे तरीके से समझिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम भिन्न का जोड़ बनाएंगे। तो यहाँ क्वेश्चन है एक बट्टा छः प्लस दो बट्टा पाँच प्लस चार बट्टा तीन। तो दोस्तों हम ऊपर वाली संख्या को कहते हैं अंश और नीचे वाली संख्या को कहते हैं हम हर, यानी भिन्न जो है वो अंश बट्टा हर के रूप में होता है। तो यहाँ तीन भिन्न है तो इसे हम जोड़ेंगे। तो दोस्तों भिन्न का जोड़ बनाने के लिए हम सबसे पहले हरों का लौसा लेंगे, एलसीएम लेंगे। यहाँ हर छः, पाँच और तीन है। तो देखिए हम किस प्रकार एलसीएम निकालते हैं। तो यहाँ हम लिख लेते हैं संख्या हर है छः, उसके बाद पाँच, फिर तीन है। तो इसका एलसीएम निकालेंगे तो इसे हम भाग देंगे अभाज्य संख्या से। तो सबसे पहले हम सबसे छोटी अभाज्य संख्या से भाग लगाएंगे। तो पहले हम दो से भाग लगा लेते हैं। दो से छः में लगेगा तीन बार में, दो तिया छः, पाँच में नहीं लगेगा, जो का त्यों उतारेंगे। तीन में भी दो से भाग नहीं लगेगा, जो का त्यों उतारेंगे। अब ये दो से भाग नहीं लगेगा तो अब हम अगली अभाज्य संख्या तीन से लगाएंगे। तीन एकन तीन, पाँच नहीं लगेगा, जो का त्यों उतारेंगे, फिर तीन एकन तीन। अब यहाँ पाँच है तो ये तीन से भाग नहीं लगेगा तो हम पाँच से भाग लगाएंगे। तो ये होगा एक, पाँच एकन पाँच, फिर ये एक। तो यहाँ एक एक आ गया, तो लॉसा निकालने का प्रक्रिया समाप्त हो गया। तो यहाँ से अब हम लिख सकते हैं लॉसा बराबर, यहाँ जो ये संख्या है इसे गुना कर देंगे, दो गुने तीन गुने पाँच बराबर, यानी दो तिया छः, छः पंचे तीस। तो दोस्तों तीस होगा इस हर का एलसीएम। तो यहाँ अब हम लिखेंगे तीस, ठीक है, और ऊपर बट्टा का लाइन लगा देंगे।
हर का एलसीएम तीस आया है, इसीलिए हम बट्टा में हर में तीस लिखेंगे। अब देखिए यहाँ एक बट्टा छः है तो यहाँ इसका हर छः है, तो अब हम छः से तीस में भाग देंगे। फिर भाग देने के बाद जो संख्या प्राप्त होगा उससे हम ऊपर वाली संख्या में गुना कर देंगे, यानी एक में। तो हम छः से तीस में भाग देंगे तो पाँच बार में कटेगा, छः पंचे तीस। तो अब हम क्या करेंगे कि एक में ऊपर पाँच से गुना कर देंगे। तीस में छः से भाग देने पर पाँच बार में कटेगा, तो उस पाँच से हम ऊपर एक में गुना कर देंगे। तो गुना करेंगे पाँच एकन पाँच, तो यहाँ लिखेंगे पाँच, फिर प्लस चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह लगाएंगे। अब यहाँ है दो बट्टा पाँच, तो इसका हर पाँच है, तो अब हम तीस में पाँच से भाग देंगे तो ये छः बार में कटेगा, पाँच छः के तीस, तो संख्या छः प्राप्त हुआ। तो हम ऊपर वाली संख्या दो में छः से गुना कर देंगे तो छः दूनी बारह, तो यहाँ लिखेंगे बारह, ठीक है। फिर प्लस है तो प्लस चिन्ह लगा देंगे। यहाँ है चार बट्टा तीन, इसका हर में तीन है तो तीन से हम तीस में भाग देंगे तो दस बार में कटेगा, दस तिया तीस, तो अब हम चार में दस से गुना कर देंगे तो कितना होगा चालीस, ठीक है। अब देखिए हम लिखेंगे बट्टा में तीस, ऊपर है पाँच प्लस बारह प्लस चालीस, तो इसे हम जोड़ेंगे, यहाँ प्लस चिन्ह है ना तो इसे जोड़ेंगे तो चालीस प्लस बारह बावन प्लस पाँच संतावन होगा, तो लिखेंगे हम ऊपर संतावन। यहाँ देखिए संतावन बट्टा तीस है, तो हम चेक करेंगे कि ये दोनों संख्या किसी संख्या से कटेगा या नहीं, तो ये दोनों संख्या कटने वाला नहीं है, तो यही होगा इसका आंसर संतावन बट्टा तीस। तो इस प्रकार हम तीन अंक वाले भिन्न का जोड़ बनाते हैं। अब हम तीन अंक वाले भिन्न का घटाव बनाना सीखेंगे। तो क्वेश्चन है सात बट्टा छः माइनस दो बट्टा तीन माइनस एक बट्टा चार। तो दोस्तों इसे घटाने के लिए हम भिन्न की जोड़ की तरह हरों का एलसीएम लेंगे। यहाँ हर है छः तीन चार, तो लिख लेते हैं हम यहाँ संख्या है हर छः तीन चार, तो इसका एलसीएम निकालेंगे, लॉसा निकालेंगे तो हमें इसे भाग देना होगा अभाज्य संख्या से।
तो हम पहले दो से भाग लगा कर देख लेते हैं। छः में लगेगा तीन बार में, दो तिया छः, तीन में नहीं लगेगा, ज्यों का त्यों उतारेंगे। चार में दो से भाग लगेगा दो बार में, दो दूनी चार। यहाँ देखिए दो, अभी भी दो से भाग लगेगा तो फिर से हम दो से भाग लगाएंगे। तीन नहीं लगेगा, ज्यों का त्यों उतारेंगे। दो लगेगा दो से एक बार में, दो एकन दो। अब यहाँ तीन तीन है तो ये तीन से ही भाग लगेगा, तो लगा लेते हैं तीन एकन तीन, तीन एकन तीन और ये एक, एक एक आ गया। तो अब हम लिख सकते हैं लस बराबर दो गुने दो गुने तीन, गुना करेंगे दो दूनी चार, चार तिया बारह। तो दोस्तों हमारा लस होगा बारह। तो यहाँ हम एक बट्टा का लाइन लेंगे और नीचे हर में बारह लिख देंगे। हर का एलसीएम लस बारह आया है। अब क्या कॉन्सेप्ट है कि हम इन सभी के हर से भाग देंगे, भाग देने के बाद जो संख्या प्राप्त होगा उससे हम ऊपर में गुना कर देंगे। तो यहाँ इसका हर छः है, छः से बारह में भाग देंगे, दो बार में कटेगा, छः दूनी बारह। तो दो से हम ऊपर सात में गुना कर देंगे तो होगा सात दूनी चौदह, लिखेंगे चौदह। फिर यहाँ माइनस है तो माइनस चिन्ह लगा देंगे। दो बट्टा तीन है यानी हर तीन है तो बारह में हम तीन से भाग देंगे तो चार बार में कटेगा, चार तिया बारह। तो हम चार से ऊपर वाली संख्या में गुना कर देंगे तो दो चौके आठ लिखेंगे आठ। फिर यहाँ माइनस एक बट्टा चार है, हर में चार है तो चार से बारह में भाग देंगे तो तीन बार में कटेगा, तो ऊपर हम एक में तीन से गुना कर देंगे तो होगा ये तीन एकन तीन। अब देखिए चौदह माइनस आठ माइनस तीन है तो यहाँ लिख लेते हैं हम चौदह, यहाँ माइनस आठ माइनस तीन है तो दोस्तों चिन्ह के नियम अनुसार माइनस माइनस प्लस और चिन्ह माइनस का होता है तो चिन्ह माइनस होगा। अब जोड़ेंगे आठ तीन ग्यारह, तो यहाँ लिखेंगे ग्यारह, फिर बट्टा में लॉस है बारह। चौदह माइनस ग्यारह है, घटाएंगे तो ये होगा तीन और बट्टा में बारह। तो यहाँ देखिए तीन से बारह को हम काट सकते हैं, तीन के पहाड़ा में बारह आता है, तीन कटेगा तीन से एक बार में और बारह कटेगा चार बार में, चार तिया बारह, यानी इसका आंसर होगा एक बट्टा चार।
तो इस प्रकार हम तीन अंक वाले भिन्न का घटाव बनाते हैं। अब हम तीन अंक वाले भिन्न का गुणा और भाग बनाना सीखेंगे। तो यहाँ क्वेश्चन है चार बट्टा पाँच गुने तीन बट्टा आठ गुने दस बट्टा दो। दोस्तों हम भिन्न के गुणा में किसी भी अंश वाली संख्या को किसी भी हर वाली संख्या से काट सकते हैं, बस वो विभाज्य होना चाहिए यानी कटना चाहिए। जैसे कि यहाँ देखिए अंश में ऊपर चार है और यहाँ हर में दो है, तो हम इस दो से ऊपर अंश वाली संख्या चार को काट सकते हैं क्योंकि दो के पहाड़ा में चार आता है। उसी प्रकार यहाँ ऊपर दस है और यहाँ हर में पाँच है, तो हम इसके हर से इस अंश को काट सकते हैं। उसी प्रकार हम इस हर से इस अंश को काट सकते हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ हम काट लेते हैं। तो दोस्तों पाँच से हम पाँच को काट सकते हैं एक बार में, और दस कटेगा पाँच से दो बार में, दो पंचे दस। ठीक है, उसके बाद हम चार से आठ को काट सकते हैं। चार कटेगा चार से एक बार में और आठ कटेगा दो बार में, चार दूनी आठ। अब यहाँ देखिए ऊपर दो है और नीचे दो है, तो दो से दो भी कट जाएगा एक बार में। अब देखिए ऊपर एक है तीन गुने एक, नीचे एक गुने एक गुने दो है, तो तीन और दो नहीं कटेगा। तो अब हम ऊपर और नीचे जो जो संख्या बच गया है उससे हम गुना कर कर लिखेंगे। तो यहाँ ऊपर में है एक, फिर गुने यहाँ तीन है, फिर गुने यहाँ पर एक है, और बट्टा में है एक गुने एक फिर गुने दो। तो इसे गुना करेंगे, तीन एकन तीन होगा, बट्टा में दो एकन दो, यानी इसका आंसर होगा तीन बट्टा दो। तो इस प्रकार दोस्तों हम तीन अंक वाले भिन्न का गुना करते हैं। अब देखिए भिन्न का भाग, भिन्न का भाग भिन्न का गुना की तरह ही है। यहाँ क्वेश्चन है दो बट्टा तीन भागे चार बट्टा नौ भागे पाँच बट्टा चार। तो दोस्तों भिन्न के भाग में ये कॉन्सेप्ट है कि हम भाग वाले चिन्ह को गुना के चिन्ह में बदलेंगे, यानी लिखेंगे हम दो बट्टा तीन, यहाँ भाग का चिन्ह है ना, तो इसे हम गुना के चिन्ह में बदल देंगे। तो जैसे ही हम भाग चिन्ह को गुना के चिन्ह में बदलेंगे तो इसके सामने वाला जो भिन्न होगा ना वो पलट जाएगा। चार बट्टा नौ, नौ बट्टा चार होगा, यानी अंश वाली संख्या हर में और हर वाली संख्या अंश में चला जाएगा। ठीक है, इस प्रकार ये पलट जाएगा।
फिर यहाँ भाग चिन्ह है तो इसे भी हम गुना के चिन्ह में बदलेंगे। तो फिर से हम इसके सामने वाले भिन्न को पलट देंगे, पाँच बट्टा चार, चार बट्टा पाँच होगा। तो ये है भिन्न भाग का पहला कॉन्सेप्ट। भाग चिन्ह को गुना के चिन्ह में बदलेंगे और उसके सामने वाले भिन्न को पलट देंगे। अब यहाँ देखिए ये क्वेश्चन भिन्न के गुना की तरह है, तो यहाँ अब हम भिन्न का गुना बनाएंगे। तो देखिए हम इस हर से इस अंश को काट सकते हैं, चार से चार कट गया। फिर हम तीन से तीन को काट सकते हैं एक बार में और नौ को काट सकते हैं तीन बार में, तीन तिया नौ। यहाँ एक हो गया, यहाँ भी एक हो गया, चार एकन चार। अब देखिए ऊपर में है दो गुने तीन गुने एक और नीचे में एक गुने एक गुने पाँच, तो हम दो और तीन से पाँच को नहीं काट सकते हैं। तो अब जो बच गया ऊपर नीचे उसे गुना कर कर लिखेंगे। तो ऊपर में बाकी है दो गुने तीन गुने एक और नीचे में है एक गुने एक गुने पाँच। तो गुना करेंगे, तीन दूना छः, छः को एक से गुना करेंगे छः, गुने एक को एक से गुना करेंगे एक, फिर पाँच को एक से गुना करेंगे तो पाँच। तो इसका आंसर होगा छः बट्टा पाँच। तो दोस्तों इस प्रकार हम तीन अंक वाले भिन्न का भाग बनाते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ आई होगी। यदि आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए और चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए।